सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Samsung मोबाइल यूज़ करते हैं, Samsung मोबाइल यूज़ करते हैं और आपको जो है आपके Samsung के मोबाइल में कुछ इस तरह से problem देखने को मिलती है, one U I home keep stopping, तो आपको अगर ये problem आ चुकी है, बार बार आप फ़ोन अपना यूज़ करते हैं, बार बार आपको ये बग आपको स्क्रीन पर देखने को मिलता है, कोई भी एप्लीकेशन अपने मोबाइल कुछ भी आप यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, बीच में ही आपको कुछ इस तरह से एरर आपको देखने को मिलता है, तो आपके आज की वीडियो में बताने वाला हूँ इसका सॉल्यूशन। इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना होगा इस problem से छुटकारा पाने के लिए। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, one U I home keep stopping का एरर है। आप ऐप इन्फो पर क्लिक करेंगे तो भी कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, क्लोज ऐप्स कर देंगे एक बार, ये जो है क्लोज हो जाएगा, फिर से आपको ये बग बार बार देखने को मिलेगा। तो इसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपके मोबाइल में आपको चेक करना है कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन तो आपने इंस्टॉल करके नहीं रखी है। जैसे कि आप देख सकते हैं जितनी भी एप्लीकेशंस हैं यहाँ पर मैंने अपने प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके रखी हुई हैं। अगर आपने अपने किसी ब्राउज़र से थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है, कोई भी एप्लीकेशन जो आपके प्ले स्टोर पर नहीं है उसको अगर आपने इंस्टॉल करके रखा हुआ है तो उसको अनइंस्टॉल कर दें अपने मोबाइल से। सबसे पहला काम ये करना है। Then उसके बाद जो है सेकंड काम आपको आना है अपने मोबाइल की सेटिंग में और यहाँ पर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको मोबाइल की सेटिंग में आना और आपको यहाँ पर देखने को मिला ऐप्स। ऐप्स पर आपको क्लिक कर लेना है। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारी एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगी। ऊपर सर्च बार है, सर्च बार में आपको उस एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है जहाँ पर problem आई थी, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा one U I home. Search करने के बाद यहाँ पर इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे स्टोरेज का ऑप्शन थर्ड नंबर पे, स्टोरेज पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही यहाँ पर आप स्टोरेज पर क्लिक करेंगे, नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, क्लियर डेटा और क्लियर कैच। आपको सबसे पहले क्लियर डेटा पर क्लिक करना है और यहाँ पर ओके कर देना है। इसका क्लियर कैच आपको नहीं करना है, सिर्फ क्लियर डेटा कर देना है, उससे ही आपका क्लियर कैच भी हो जाएगा। और तो उसके बाद डायरेक्टली यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जा-, मिल जाता है नीचे की तरफ फोर्स स्टॉप। फोर्स स्टॉप पर आपको क्लिक करना और ओके कर देना है। ये दोनों काम करने के बाद आपको यहाँ से बैक आना है। अब यहाँ से बैक आने के बाद अब आपको अपने मोबाइल का पावर बटन दबाना है और पावर बटन दबाने के बाद यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है पावर ऑफ रीस्टार्ट। आपको अपने मोबाइल को या तो रीस्टार्ट कर लेना है या फिर पावर ऑफ कर लेना है। जैसे आपका मोबाइल ऑन होगा आप देखेंगे फिर से आपको ये बग देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपको फिर भी ये बग देखने को मिलता है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.